हलो विवास, वालकम तो न्यू वीडियो फिशेश्टिक जिंदगी तो जैसा कि आप लोग देखी रहे होंगे कि इस पे एक स्रीज चला है बेश्ट मदर बोर्ड फोर प्रोसेसर तो उसी स्रीज को आगे बढ़ाते होई आज फिर से मैं लेके आया हूँ सबसे बेश्ट मदर शरीजट क करते हैं कोंन को चैने मदर बॉर्ड आपको मिल जाते हैं राइजन 526 hell के लिए सबसें बेस्ट में लेते हैं कि इस प्रोसेसर क्या चिया रहा आपको इहां पे मिल जाते हैं के सथे मिल जाते और बश्क्लॉक की स्पिल के साð मेल जाता है इसमें आपको max bush clock up to 3.9 GHz मिल जाता है यानि कि यह और clockable है यहाँ पे भी लिखा है unlocked yes यहाँ पे आपको catch memory यतनी इसमें मिल जाते हैं यहाँ पे available है आप देख सकती है आपको इसमें 12 nm के उपर based technology से बनाया गया तो यह 12 nm है 14 nm से बेतर 7 nm से थोड़ा कम यानि कि बीच का middle range और इसमें आपको socket size मिल जाता है am4 आप लोग जान लीजिए कि ck recording आपको मतलबो चूज करना होता है तो यह है इसका socket am4 इसकी आपको TDP मिल जाती है ddr4 की तो इसी according आप अपना motherboard buy करेंगे यहां पर जितने भी मैं point की बात कि आपका package am4 और यहां पर memory specifications और memory type इसके according आप motherboard choose करते हैं किसी भी processor के लिए और सबसे important बात कि इसमें आपको graphic card नहीं मिलता है integrated graphic card इसमें नहीं है तो इसके लिए आपको कोई ना सबसे best graphic card को रहेगा तो आप मुझे comment कर सकते हैं तो नाव लेट्स मूब और वीडियो श्टैटल बेस्ट motherboard for ryzen 5 2600 तो पहला motherboard हम लों को मिल जाता है MSI B450 Pro VDH Max तो चलिए इसके specifications को जानते हैं क्या क्या इसमें आपको मिल जाता है क्या यह आपके processor के लिए बेस्ट रहेगा और कैसे आप जानेगे कि यह आपके processor के लिए best है जैसा कि आप देखिए रहेंगे पिक्चर में यह हमारा motherboard और इसके specifications इसमें socket आपको AM4 यानि की देख सकते हैं यहां पे आपको max memory support मिल जाता है 3466 MHz जो कि आपके processor के लिए perfect है क्योंकि अगर आप यह processor की frequency इससे कम है तो सही है अगर इससे जाद है तो आपको motherboard चेंज करना होगा लेकिन यह हो ही नहीं सकता है कि यह आप देख रहे हैं इस चैनल पर सारे जानकारी आपको सही मिलती है आगे बारते तो आगे हम लोंको मिलता है यहां पर चैनल तो यह dual memory channel motherboard है और आपको इसे में 64 GB highest memory support मिल जाता है अगर आप देखेंगे इसके slot में तो इस slot में आपको 16 GB की memory लग सकती है तो इस हम लोग के SATA 3K 4 port मिल जाते हैं अगर आप नहीं जाते हैं कि PCI 16 क्या होता PCI 1 क्या होता तो यह सब आप comment पर पूछ सकते हैं वैसे मैं सब्सक्राइब बता जाता हूं यहां पी आप अपने ग्राफिक कार्ट को इंस्टार करते हैं यहां पर कोई भी प्रॉब्लम है तो आप comment कीजिए मैं बता दूगा यह सबसे टेश्ट टेकनोलोजी ए एस एच्टी की तो आपको इस motherboard में मिल जाती है यह टेकनोलोजी आगे बरते हैं तो इसमें एक लैन मिल जाते हैं इसमें आपको USB 3.2 के 6 पोर्ट मिल जाते हैं जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे और इसमें USB 2.2 के 8 पोर्ट मिल जाते हैं तो यहां पर on board क्या लिखा और back panel मतलब कि यह आपके motherboard में मिलेगा और on board मतलब की motherboard ही मिलेगा लेकिन इसमें करके आप अपने cabinet में connect कर आगे बारते तो आपको इसमें DVI-D1 मिल जाता है VGA port 1 मिल जाता है HDMI 1 मिल जाता है यह सारे हमको monitor कनेक्ट करने के लिए मिल जाते हैं motherboard में आपको monitor कनेक्ट कर सकते हैं लेकिन आप जानते होंगे कि processor हमारा सपोर्ट ही नहीं करता है कि ryzen के maximum processor में आपको ग्राफिक कार नहीं मिलता तो आपको simply एक अलग सा ग्राफिक कार खायदना होगा उसके port से आप अपने डिस्प्ले को connect करेंगे बात रही साइज की तो यह आपको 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 आजाएगा तो आप इस एक कर सकते हैं वैसे मैं एक प्राफिक कर चुका होगर आप लोग नहीं देखें तो वह देख सकते हैं हमें अच्छा power supply चूज करना चाहिए अगर आपको आपको अच्छा power supply के बारे में बताऊं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं कि आपको इस पर वीडियो चाहिए तो मैं डेफिनेटली इस पर वीडियो बनाऊंगा बेश्ट पावर सप्लाई आपके लिए तो यह रहा पहरा मदर बोट अप चलते हैं नेश्ट मदर और इसकी चिपसेट की बात करें तो AMD का B450 चिपसेट मिल जाता इसमें डिटया मदी फ्रिक्वेंची की बात के जोंकि सबसे इंपूर्ट बात है तो आपको इसमें 3-2-0-0-MHz की फ्रिक्वेंसी मिल जाती है इसमें यतने भी मंद्रबोट की बारे में मैं बता रहा हूं सब में आपको और कोलकर्ग वग सपोर्ट अगर आप अपर करते हैं तो आपको पूर्शर के आने वाला फैन यूज नहीं करना होता उससे बेसे अब को एकates करना होता है इसमें dual channel memory मिल जाती, जिसमें इस slot आपको 16 GB की मिल जाती है और इसमें आपको 4 slot मिल जाता है max memory support 64 की इसमें PCI-16-1 मिल जाता है हमें dalla PCI-1 एफWow 11 मिल जाता है और PCI-4, 1 याथ यसमें आपको 3 तरह के PCI slot बरूर्ठ 3 इसमें आपको 4 slot मिल जाता है यापको थो की साइब करेंगा इसमें पावर सप्राइब करेंगा 500 वाट और उससे ऊपर आप जा सकते हैं इसमें एक और अच्छी बात है अगर आप लोगो थोड़ा इस मदरबोर्ट चाहिए तो आप यह ले सकते हैं क्योंकि इसमें आपको RGB Fusion मिल जाता है अगर आप लोग चाहते हैं कि इसका प्राइस केतना है तो यह प्राइस सिंपली आपको कॉमेंट सेक्शन में मिल जाएग इस वीडियो के तो आप वहाँ से जाके से चेक कर सकते हैं तो चलिए अब हम आपको 30 से मदरबोर्ट के और चलते हैं तो थार्ड नमर पर आपको मिलता है असूस का प्राइम बीफॉर फाइफ जिरो एम ए तो इसके स्पेसिट की बात करें तो इसमें भी आपको एम फॉर सॉकित मिलेगा है क्योंकि राइजन की बात यहां पे चल र इसमें PCI4 नहीं दिया गया है, Sata 3 से में 6 मिल जाता हूं और सबसे इंप्रॉडर्ट बात M.2 इसमें भी मिल रहा है, Land 1 मिल जाते हैं और इसमें आपको टोटल USB Port काते हैं, वह मैं आपको बटा जाता हूं इसमें DVI 1 मिल जाते है, HDMI 1 मिल जाता है, इसकी भी साइज आपको Micro ATX मिल जाती है, Power Supply मैं रिकमेंट करूँगा 500W और उससे उपर, तो इस Motherboard में भी आपको RGB Lightning मिल जाती है, तो यही थे कुछ Best Motherboard आपकी इस Processor के लिए, तो अगर आप चाहते हैं इसकी प्राइस देखना तो मैं फिस से याद रादाता हूँ, Thank you for watching.